जब यत्ती को मुसीबात आती है, तो उसको सारे दोश न जराते हैं, जरा पंडी जी देखना मुझे पित्र दोश है, क्यों, बहुत तकलीफ में है, बहुत कश्ट में है, बहुत दुख्य है, बहुत तकलीफ में, बहुत कश्ट में, बहुत दुख्य है, बहुत दुख्य है पंडी जी बोलेंगे पितर दोश तो नहीं है वास्तु सास्त्री के पास पहुँच गए महाराज और वास्तु सास्त्री के पास जा करता जड़ा देखिए हम बड़े तकलीव में हैं बड़े दुख्यें है क्या वास्तु दोश है हमारे गर में क्या हमारे गर में बास्तु दोश नहीं है तो फिर इतना तुक काय से है इतनी तकलीट काय से आप जो परमातमा का भजन करोगे किर्टन करोगे नाम जाप करोगे इस्मर्ण करोगे करम अच्छा करोगे तो ही तो टीक होगा माराज जड़ा देखो हमारे घर में कोई दोस तो नहीं है वास्तु का वास्तु दोस नहीं है अपित्र दोस नहीं है वास्तु दोस नहीं है फिर का एक काम करो हम बड़े तकलीक में है जड़ा हमारी जन्म पत्रीका देखो जन्व लगन देखो जन्व पत्रिका देखो पत्रिका में तो दोश नहीं है अरे भाई जब व्यक्ति का मुसीबत का समय आता है दुख का समय आता है तकलीप का समय आता है तो वो पित्र दोश देखता है वो वास्तु दोश देखता है वो पत्रिका में दोश देखता है कि कारण क्या है मुसीबत का बस दिक्कत एक ही है कि वो अपने कर्म में दोश नहीं देखता कि मेरे ये पित्र दोश ये वास्तू दोश ये सारे दोश तो बात के हैं पर सबसे पहला दोश की जो कर्म करा है वो कैसा करा है उसके अनुसार मुसीबत आई, उसके अनुसार हम दुख जेल रहा है, बारवार कहा जाता है, मत भुरे करम कर बंदे वर ना पच्छताएगा, भगवान की आखों से तू बच नहीं पाएगा, तू बच नहीं पाएगा, हम दोश देख रहे हैं, हमने पित्र दोश दिखवाया, हमने बास्तु दोश दिखवाया, हमने पत्रिका में दोश दिखवाया, मेरा एक निवेदन करवद्ध है, जब आपके उपर मुसीबत जब आई है, दुख जब आया है, तो अपने पूर्वके किये हुए करम का भी दोश निखा लो कि क्या तर पत्रिका दिखा करके बलबू पत्रिका का दोश मत निकल वाइगा, बास्तू का गलती निकाल कर वास्तू का दोश निकल जाए, महाराज अगर पित्रों का भाव निकाल कर पित्रों का दोश निकाल लिए पर एक दोश अपने भीतर भी है, वो कर्म का दोश है, कुछ अच्छ और यदि बेकार कर्म किया है तो कहीं ना कहीं दुख तो उसने लिखा है कर्मकार मत बुरे करम कर बंदे वरना बचताएगा बगवान की आखों से तू बच नहीं पाएगा अरे ओ अज्यानी मत करना गानी बारा कर्म का दोश जरूर देखे पित्र दोश बाद में देखना वास्तु दोश बाद में देखना पत्रिका में दोश बाद में देखना पहले अपने कर्म का दोश देखे कि निवेदन करेंगे बारवार करते हैं कि भगवान की भगती में दूगो शिव का इस्मर्ण करो राम का कृष्ण का तुमारी मर्जी पड़े उसका इस्मर्ण करो पर करो क्यों क्यों कि दुख तकलीफ कष्ट पत्री का दिखाने से नहीं कटेगा मकान के दरवाजे बदलने से वाश्रूम बदलने से पाइप बदलने से नहीं बदलेगा दुख तकलीफ तुम पचास बार वास्तू का भी बदल कर देख लेना फिर भी तुक और तकलीफ कष्ट नहीं ये कष्ट समापत नहीं होगा दुख और तकलीफ समापत नहीं हो किसी से तुमने बेवकूब बनाकर मूर्ख बनाकर किसी को वेपार में वेवसाय में कोई काम में किसी को मूर्ख बनाकर बेवकूब बनाकर सीधा था समझ नहीं पाया उससे तुमने 10,000, 20,000, 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, तुमने ले तो लिये और खुश भी हो गए कि मैंने उससे ले लिये अब वो मेरा क्या बिगाड लेगा? आए लेने के लिए बहला क्या बिगाड लेगा? और वो आया उसने का भहिया तुमने मेरे पेसे लिए रखें देदो ना भहिया उस समय पर जब मेरे खस था मैंने आपको दे दिया था अब आपका काम हो गया ना देदो अब आपके पास में पूंजी आ गई ना देदो बहुत ध्यान दीजिए महाराज दो धरा का पैसा होता है, एक व्यक्ति ब्याज पर देता है, देता है न ब्याज पर, कि तुम यह रुपया ले जा, हम तुमसे इतना ब्याज लेते रहेंगे, बाद में मूल दे देना, और एक व्यक्ति वो होता है, जो अपने पंद से, प्रेम से, अपनी करुणाते से, अप पर व्यक्ति इतना विचित्र हो जाता है कि जिससे ब्याजते लिया है उसका तो पूरा ब्याज देता रहता है और जिसका विचारे का देना उसका दें नहीं पादा पर निवेदन है जिसने तुमें मुसीबत में साथ दिया तकलीफों में कश्ट में तुमारे साथ दिया सबसे पहले हाथ जोड़कर उसको निवेदन करकर देना कि ये तेरा है भाई ना जाने फिर ज़र्वत पड़ जाए तो तुस्से मिलतो जाएगा जब एक बार दे दोगे तो वो दूसरी बार देने के लिए तैयार बयठा रहे गा पर तुमने जब सोच लिया विचार कर लिया कि मैं तो खा रहा हूं निगल रहा हूं तो फिर जब नियत में खोटा गया तो फिर वो कुछ नहीं करेगा जिसका तुमने पैसा खाया वो कुछ नहीं करेगा अब तो वो करेगा जिसने इसके माध्ध्यम से तुझे दिलाया उसको कुछ नहीं करना जब कश्ट पे कश्ट आया दुख पर दुख आया तकलीप पर तकलीप आई सारी पत्री का दिखा ली पित्र दोस्त की फूजन करा ली बास्तु बदलवा लिया सारे काम कर लिये तो भी दुख नहीं मिठा तब गुरु के पास गए पर गुरु भी क्या बोलेगा यही बोलेगा कि ओर थोड़ा सा देख लो पर कश्ट मिठेगा कब विचार करना पंडवों पर कित्ती कित्ती तकलीफ है कित्ती तकलीफ है पंडवों पर लाक्षा गिरा में आग लग गई पर भगवान किसी रूप में आगर बता दिये कि आग लगने वाली है सुरंग बनवा दी बाहर निकलवा दिया दुख तो आया था न पूरे बन में जब तक पांडव रहे तकलीफों पर तकलीफ भौग दे रहे हर बार तकलीफ सब भौगा पर भगवान पर विश्वास था क्योंकि माता कुंती ने कहा था कि कर्म के लेख को शिव काटता भगवान ब्रह्मा उतना ही देंगे जितना तुमारी लेखनी में लिखा है भगवान विश्णु उतना ही देंगे जितना तुमारे भाग्य में लिखा है पर भगवान संकर तो कुछ नहीं देखते ना लेखनी, ना कर्म, ना भाग्योंने का अपनाए देदो उठाके उठाओ जेओ, क्या सोचना, क्या विचारना, क्या करना, देदे, ते नहीं सोचना, ते नहीं विचारना